हेलो फ्रेंड्स, रेसिपी pitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे यूपी बिहार की सबसे फेमस दम आलू की रेसिपी। सर्दियों के लिए evening snacks भी है और चटपटा होने के साथ साथ बहुत ही कम मसालों से बनती है। तो सबसे पहले दम आलू को बनाने के लिए हम लेंगे उबले हुए आलू। सीजन का नया आलू है और इसका छिलका निकाल करके मैंने इसको बॉयल किया है। तो सबसे पहले बॉयल किए हुए आलू को हम इस तरह से दो टुकड़ों में कट करेंगे। उसके बाद चार टुकड़ों में कट करके छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे। इससे पहले भी मैंने ग्रेवी वाली दम आलू और सूखे आलू दम की रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप सब देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो आलू की कटिंग हो गई है। अब हम दम आलू बनाने के लिए स्पेशल मसाला बनाएंगे। तो मैंने लिया है चार से पाँच हरी मिर्च, आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और थोड़ी सी ली है कटी हुई धनिया की पत्तियाँ, उसे मैंने डंठल के साथ लिया है। और एक चम्मच के लगभग लिया है साबुत धनिया, छः से सात कटलियाँ लहसुन की ली हैं। इसको दरदरा इस तरह से कूट लेंगे, आप चाहें तो इसे सिलबट्टे पर कूट सकते हैं। अब कोई भी नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। इस दम आलू को आप सरसों के तेल में बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो सरसों का तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन कटी हुई लंबाई में हरी मिर्च। अगर आप कम तीखा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। और तेल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे कटे हुए आलू को और तब तक भुनेंगे जब तक कि आलू पर एक अच्छी सी क्रिस्पी लेयर आ जाती है। इसी तरह की वीडियोस आगे पाने के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ रेसिपी pitaara चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आलू भून चुके हैं, अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, सामान्यतः आधा चम्मच ले सकते हैं। और कलर के लिए इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, तीखा वाला बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको डालना है तो आप तीखा वाला भी इसमें डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस रेसिपी को बच्चों के लंच के लिए बना सकते हैं या ऑफिस के लिए लंच के लिए भी रोटी या पराठे के साथ इस दम आलू को खा सकते हैं। तो आलू में नमक और मिर्च को मिक्स करने के बाद एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे हम कूटे हुए मसाले को। और कूटे हुए मसाले को डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर आलू को भुनेंगे। तो लीजिए दो मिनट के बाद बहुत ही चटाकेदार दम आलू की रेसिपी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। और आप सभी यूट्यूब फैमिली से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें। आपका कमेंट करना हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है और आपका रिप्लाई देना भी हमें बहुत अच्छा लगता है। तो कमेंट ज़रूर से ज़रूर करें। और गर्मा-गर्म दम आलू सर्व करने के लिए तैयार है, तो एंजॉय करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।